नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। यूपी में दो बजे तक पैंतीस दशमलव आठ आठ प्रतिशत मतदान हो चुका है। आपको बता दें ये जानकारी सामने आ रही है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि फिरोजाबाद की अगर बात कर ले तो चौबीस दशमलव छह सात प्रतिशत और कासगंज की अगर बात की जाए तो सैंतीस दशमलव छह दो प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। वहीं फर्रुखाबाद में भी आपको बता दें पैंतीस दशमलव एक जीरो प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। कन्नौज में सैंतीस दशमलव नौ जीरो वोटिंग हो चुकी है। इसके साथ ही कानपुर नगर में चौबीस दशमलव पांच छह प्रतिशत वोटिंग हुई है। कानपुर देहात की बात की जाए तो चौंतीस दशमलव चार तीन प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। हम आपको बता रहे हैं यूपी में ही दो बजे तक वोट प्रतिशत कितनी हो चुकी है, ये जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि फिरोजाबाद में चौबीस दशमलव छह सात प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। कासगंज की अगर बात की जाए तो सैंतीस दशमलव छह दो प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। इसके साथ ही कन्नौज में भी सैंतीस दशमलव नौ जीरो प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। अगर इटावा की बात कर ले तो छब्बीस दशमलव दो छह प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। कानपुर देहात की भी बात कर लेते हैं, वहां पर आपको बता दें कि चौंतीस दशमलव चार तीन प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। और कानपुर नगर में भी बात की जाए तो वहां पर भी वोटिंग का सिलसिला लगातार जारी है। और ललितपुर में ही बयालीस दशमलव दस प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। हाथरस की अगर बात की जाए तो छत्तीस दशमलव छह एक प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। आपको बता दें कि फिरोजाबाद में चौबीस दशमलव छह सात प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। कासगंज में भी सैंतीस दशमलव छह दो प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। इसके साथ ही फर्रुखाबाद में भी पैंतीस दशमलव दस प्रतिशत वोटिंग हुई है। और कन्नौज में बात की जाए तो सैंतीस दशमलव नब्बे प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है। जालौन में भी आपको बता दें कि सैंतीस दशमलव चार तीन प्रतिशत वोटिंग हुई है। झांसी में भी बत्तीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत वोटिंग हुई है। ललितपुर में बयालीस दशमलव एक जीरो प्रतिशत वोटिंग हुई है। हमीरपुर में पैंतीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत वोटिंग हुई है। और फिरोजाबाद की अगर बात कर ले तो वहां पर भी चौबीस दशमलव छह सात प्रतिशत वोटिंग हुई है। और कासगंज में ही सैंतीस दशमलव छह दो प्रतिशत वोटिंग हुई है। इटावा में अगर बात की जाए तो वहां पर भी आपको बता दें कि छत्तीस दशमलव दो छह प्रतिशत वोटिंग जो है वो हो चुकी है। ये हम आपको जानकारी दे रहे हैं यूपी में दो बजे तक वोट प्रतिशत कितना रहा है, अभी तक मतदाताओं ने कितनी वोटिंग की है। इसके साथ ही कानपुर देहात में चौंतीस दशमलव चार तीन प्रतिशत वोटिंग हुई है। आपको बता दें कि हाथरस को भी बड़ा अच्छा गढ़ माना जाता है, इसमें भी आपको बता दें छत्तीस दशमलव छह एक प्रतिशत वोटिंग हुई है फिलहाल।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर, जहाँ पर यूपी और बिहारियों को लेकर सीएम चन्नी द्वारा दिए गए विवादित बयान पर आज केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने ही प्रियंका गांधी पर जोरदार हमला किया है। उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि वो प्रियंका क्या बोलेंगी जो चन्नी के बगल में खड़ी होकर बिहार को गाली दिलवाने का काम कर रही थी और जब गाली दी जा रही थी तो वो हंस रही थी। गिरिराज ने सीधा निशाना साधते हुए कहा है कि वो पंजाब में बहू बनकर गुरु गोविंद सिंह को ही गाली दिलवा रही थी, संत रविदास को गाली दिलवा रही थी। केंद्रीय मंत्री ने शायरी के जरिए ही हमले करते हुए कहा है कि अपने दिल से पूछिए पराये दिल का हाल। गिरिराज सिंह ने आगे कहा कि राजतंत्र तो चला गया है, लेकिन कांग्रेस के अंदर आज भी राजतंत्र है। उन्होंने कहा कि बीजेपी में एक चाय बेचने वाला व्यक्ति प्रधानमंत्री बन सकता है, लेकिन कांग्रेस में नेहरू परिवार को छोड़कर कोई भी प्रधानमंत्री नहीं बन सकता है। गिरिराज सिंह ने यह भी कहा है, उन्होंने साफ तौर पर दावा करते हुए कहा है कि पंजाब चुनाव में कांग्रेस निराश और हताश है, इसलिए इस तरह की बयानबाजी लगातार कर रही है। वहीं महाराष्ट्र की राजनीति में तमाम खुलासों के दावों के बीच ही शिवसेना नेता और राज्यसभा सांसद संजय राउत ने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर बड़ा जुबानी हमला किया है। शिवसेना नेता ने केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के दावों पर कहा है कि नारायण राणे धमकी दे रहे हैं कि उनके पास हमारी कुंडली है, धमकियाँ ना दें और आपकी भी कुंडली हमारे पास है, आप केंद्रीय मंत्री हो सकते हैं, लेकिन ये महाराष्ट्र है, यहाँ ना भूले हम आपके बाप हैं और इसका मतलब आप बखूबी जानते हैं। उधर केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने भी एक बंगले को लेकर ही बृहन्मुंबई महानगर पालिका ने ही नोटिस जारी किया है। नोटिस में कहा गया है कि बीएमसी की एक टीम परिसर का निरीक्षण करेगी और तस्वीरें खींचेगी। संजय राउत ने बीजेपी नेता किरीट सोमैया पर भी जमकर हमला किया है। आपको बताते चलें कि शिवसेना सांसद ने ही कहा है कि आप घोटाले के दस्तावेज केंद्रीय एजेंसियों को दें और मैं आपको दे दूँगा और इसके साथ ही धमकी मत दो, हम डरेंगे नहीं। पालघर में ही उनके 260 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है। ये किरीट सोमैया के बेटे के नाम पर है और उनकी पत्नी निदेशक है। इसकी जांच होनी चाहिए कि उन्हें पैसे कैसे मिले।